जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul tech Bazaar में। दोस्तों रिसेंटली Realme ने लॉन्च किया है Narzo 50 5G device, काफ़ी एग्रेसिव प्राइसिंग के साथ में आया है। इस डिवाइस को पिछले कुछ दिन से मैं कंटिन्यूसली यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पे ये जो मोबाइल है डिमेंसिटी 810 प्रोसेसर के साथ आता है, गेमिंग प्रोसेसर है, बट क्या ये मोबाइल अच्छी खासी फ़ोटो भी ले लेता है? इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि इस वीडियो में day to night full camera review हम यहाँ पे करने वाले हैं।
दोस्तों चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों Narzo 50 5G device 6.6 inch FHD plus 90 hertz refresh rate display के साथ आता है। वैसे इसका फुल रिव्यू वीडियो मैंने बनाया है, चैनल पर चेकआउट जरूर से करेगा। फिलहाल दोस्तों यहाँ पे बात करने वाले हैं हम कैमरे की। तो बैक साइड में डुअल रेयर कैमरा सेटअप आपको मिलता है, 48 मेगापिक्सल प्राइमरी सेंसर मिल जाता है जो कि f1.8 aperture के साथ में आता है। बात करें सेकेंडरी कैमरे की, ये एक black and white portrait lens है जो कि बहुत सारे कलर फिल्टर को सपोर्ट करता है, साथ में लो लाइटिंग कंडीशन में भी काफ़ी अच्छी पोर्ट्रेट फोटोग्राफी ये कर लेता है। बात करें फ्रंट कैमरे की, तो यहाँ पे आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है जो कि 2.0 लार्ज अपर्चर के साथ में आता है।
फटाफट से कुछ कैमरा फीचर्स यहाँ पे देख लेते हैं। नाइट का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है फ्रंट एंड रेयर दोनों कैमरे के लिए। स्ट्रीट फोटोग्राफी का ऑप्शन अवेलेबल है, वीडियो का ऑप्शन अवेलेबल है जिसमें मैक्स टू मैक्स आप टेन एक्स जूम तक यहाँ पे वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। सेवन ट्वेंटी पी और टेन एटी पी का ऑप्शन है। एफ पी एस का ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, मैक्स टू मैक्स ये थर्टी एफ पी एस पे ही वर्क करेगा। फ्रंट में भी टेन एटी पी सेवन twenty P का ऑप्शन अवेलेबल है। फोटोग्राफी में भी max to max ten X zoom तक यहाँ पे आप कर सकते हो। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ए आई एनहेंस का ऑप्शन अवेलेबल है, एच डी आर का ऑप्शन अवेलेबल है। फटाफट से एक लाइव फोटोग्राफी दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो फोटो मैंने अभी रिसेंट में ली है 8 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरे से, तो 8 मेगापिक्सल का कैमरा है बट काफ़ी अच्छी सेल्फी फ़ोटोज़ ले लेता है। 48 मेगापिक्सल का डेडिकेटेड ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है। मोर के ऑप्शन में स्लो मोशन, पैनोरमा वगैरह जो ऑप्शन है अवेलेबल है।
चलिए फटाफट से कुछ फोटो सैंपल्स देख लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों ये जो फोटो है आउटडोर में ली गई है, नॉर्मल और पोर्ट्रेट मोड में फ्रंट कैमरे से। 8 मेगापिक्सल का कैमरा, बट कहीं से भी ये लगेगा नहीं कि ये 8 मेगापिक्सल का कैमरा है। काफ़ी अच्छी डिसेंट फोटोग्राफी ले लेता है। फोटोग्राफ लेने के बाद इसका पोस्ट प्रोसेसिंग एंड जो एज डिटेक्शन है काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। अब ये फ़ोटो आउटडोर में ही रेयर कैमरे से ली गई है। 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर मिल जाता है, एफ वन पॉइंट एट का अपर्चर। और यहाँ पे देख सकते हो नॉर्मल और पोर्ट्रेट दोनों में ही जो है कलर काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं एंड एज डिटेक्शन भी काफ़ी अच्छे तरीके से किया गया है। अब यहाँ पे दोस्तों आउटडोर में डे लाइटिंग कंडीशन में तो सभी मोबाइल अच्छी फोटो ले लेते हैं, but low lighting indoor condition में यहाँ पे आप देख सकते हो नॉर्मल एंड पोर्ट्रेट सेल्फी मैंने ली है। यहाँ पे स्किन टोन भी काफ़ी वेल मेंटेन किया हुआ है, पीछे का बैकग्राउंड और मेरी टी शर्ट का कलर भी आप देख सकते हो। काफ़ी अच्छी फोटोग्राफी ये लो लाइटिंग इंडोर कंडीशन में भी ले लेता है। इंडोर लो लाइटिंग कंडीशन में अगर आप रेयर कैमरे का यूज़ करते हो तो कुछ इस तरह की फोटोग्राफी निकल के आती, काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है। अब चलिए दोस्तों रेयर कैमरे से कुछ नॉर्मल और पोर्ट्रेट फोटोग्राफी देख लेते हैं।
इस मोबाइल का जो कैमरा है नाइट कैम एल्गोरिथम को सपोर्ट करता है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो नॉर्मल मोड पे मैंने फोटोग्राफी की है एंड नाइट मोड पे, यहाँ पे नाइट मोड पे डिटेलिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। नाइट मोड ऑन करने के बाद जो फोकस हमारा मेन बिल्डिंग है वहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा लाइट जो है गैदर हो चुका है और नाइट मोड ऑन करने से ये जो बिल्डिंग है काफ़ी ज़्यादा क्लियर दिख रही है। रेयर कैमरे के साथ साथ फ्रंट में भी आपको नाइट मोड मिलता है। यहाँ पे normal, flash and night mode आप देख सकते हो। नॉर्मल मोड में तो कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। फ्लैश के साथ यूज़ करने पे आप जो फेस टोन है आप देख सकते हो थोड़ी सी ब्लरी हो गई है, लेकिन जैसे ही मैंने नाइट मोड यूज़ किया आप देख सकते हो फेस डिटेलिंग काफ़ी अच्छी आ रही है और पीछे की जो बिल्डिंग है उसमें भी आपको लाइट दिख रहा होगा। तो इस तरह से फ्रंट एंड रेयर में जो नाइट मोड मिलता है वो काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है। ये वीडियो मैंने इसी मोबाइल के फ्रंट कैमरे से लिया है जो कि 8 मेगापिक्सल का है। दोस्तों यहाँ पे 8 मेगापिक्सल का कैमरा बता दूँ यार, 8 मेगापिक्सल का कहीं से भी नहीं लगता, चाहे फोटोग्राफी कर लो वीडियोग्राफी कर लो, काफ़ी डिसेंट रिजल्ट यहाँ पे आपको आउटपुट के रूप में मिलता है। तो इसकी पोस्ट प्रोसेसिंग है काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। तो इस तरह की फ्रंट वीडियो जो है आप देख सकते हो क्लैरिटी में रिकॉर्ड कर सकते हो। टेन एटी पी और सेवन ट्वेंटी पी का ऑप्शन मिलता है। ये वीडियो मैं 48 मेगापिक्सल रेयर कैमरे से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। आपको बता दूँ फ्रंट एंड रेयर दोनों में ही आपको स्टेबलाइजेशन का जो ऑप्शन है नहीं मिलता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा वीडियो जो है सैकी लग रहा है, लेकिन वीडियो की जो क्वालिटी है काफ़ी अच्छी है। आपको इन वीडियो जूम का ऑप्शन मिल जाता है एंड यहाँ पे इन वीडियो जो फोकसिंग है वो भी काफ़ी अच्छे तरीके से इसका प्राइमरी सेंसर कर लेता है। तो कुछ इस तरह से आप रेयर कैमरे से वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। इस मोबाइल में आपको नॉर्मल मोड पे स्लो मोशन का ऑप्शन मिल जाता है। स्लो मोशन वीडियो जो है आप देख सकते हो कुछ इस तरह से रिकॉर्ड होता है। यहाँ पे अच्छी क्वालिटी के स्लो मोशन वीडियो इस प्राइस सेगमेंट के हिसाब से जो है आप रिकॉर्ड कर सकते हो। चलिए कुछ एक्स्ट्रा फीचर भी बता दूं।
इस मोबाइल में आपको U F S 2.2 storage का सपोर्ट मिलता है, L P D D R four X का सपोर्ट मिलता है, ब्लूटूथ 5.3 एंड वाईफाई 5 का सपोर्ट इसमें मिल जाता है, सेवन फाइव जी बैंड का सपोर्ट इसमें मिल जाता है, वन टी बी तक इसमें मेमोरी कार्ड आप यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा सबसे अच्छी बात यह है दोस्तों कि इस मोबाइल में आपको four G plus carrier aggregation का सपोर्ट मिल जाता है, जिससे कि इसकी अपलोडिंग डाउनलोडिंग स्पीड काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है।
रियलमी ने दोस्तों इस मोबाइल को गेमिंग मोबाइल बोल के इंट्रोड्यूस करा है क्योंकि इसमें डायमेंसिटी 810 गेमिंग प्रोसेसर मिल जाता है। बट यहाँ पे आपको श्योर कर दूँ गेमिंग प्रोसेसर के साथ ये मोबाइल गेमिंग मोबाइल तो है ही, बट यहाँ पे काफ़ी अच्छी फ़ोटोग्राफी भी ले लेता है, तो कैमरा सेंट्रिक मोबाइल भी इसे यहाँ पे बोला जाता है। ओवरऑल ये एक पैकेज है, फुल्ली लोडेड पैकेज है जो कि गेमिंग और कैमरे के लिए बेस्ट मोबाइल है। यहाँ पे ये जो मोबाइल है स्टार्टिंग प्राइस इसकी 14,000 से स्टार्ट होती है ऑफर के साइड साथ में, और आज के दिन ही ये जो है फर्स्ट सेल में मिलने वाला है। केवल स्पीड टेक्सचर डिज़ाइन मिल जाता है और भी बहुत सारे फीचर्स यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। डिटेल में इस मोबाइल के बारे में जानने के लिए फुल रिव्यू वीडियो देखिएगा, चैनल पे अवेलेबल है। फिलहाल दोस्तों कैमरा फीचर सैंपल्स मैंने आपको बता दिया है, और भी कुछ डाउट अगर आपके माइंड में चल रहा होगा तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नीचे टेलीग्राम चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसे ज्वाइन जरूर से कर लीजिएगा। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद बोलते रहिए, वंदे मातरम।